जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Chunnu Gk Centre पर। मैं राकेश कुमार राय आपके लिए लेकर आया हूँ सामान्य ज्ञान एवं सामान्य जानकारी जो आपकी SSC, SSC GD, MTS, CHSL, CPO, फिर आपका army, railway, JPSC, JSSC, Jharkhand police, Jharkhand teacher, Bihar police, Bihar teacher, UPSC, UPPCS, जितने भी तरह की गवर्नमेंट एग्जाम है, जितने भी तरह की प्रतियोगी परीक्षा है, सभी परीक्षाओं के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए आज का ये वीडियो 25 प्रश्नों का है, पूरा वीडियो देख के जाइएगा। पहला सवाल है विश्व इस्पात संघ। विश्व इस्पात संघ जो है वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश अक्टूबर 2020 तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है? सवाल एक बार और समझ लीजिए कि विश्व इस्पात संघ के अनुसार वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन निम्नलिखित में से कौन सा देश अक्टूबर 2020 तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है? देखिए दुनिया का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश आपको पूछा जा रहा है दोस्तों, तो याद रखिएगा कि दुनिया का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश भारत है 2020 तक, ठीक है, 2020 तक, और अभी भी है। और चीन पहले स्थान पर है, चीन पहले स्थान पर है, याद रखिएगा। चलिए, यानी इस्पात उद्योग में चीन एक नंबर पे चीन है, दूसरे नंबर पे इंडिया है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग मुख्यतः एडिज मच्छरों द्वारा फैलाए जाने वाले वायरस के कारण होता है? सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा रोग मुख्यतः एडिज मच्छरों द्वारा फैलाए जाने वाले वायरस के कारण होता है? तो देखिए दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, जीका बुखार। एडिज मच्छरों द्वारा फैलाए जाने वाले वायरस के कारण होने वाला बुखार है जीका बुखार, ठीक है। क्या है? जीका बुखार। जीका बुखार मुख्यतः एडिज प्रकार के मच्छरों के काटने से फैलता है। नवंबर 2020 में उपराष्ट्रपति द्वारा आभासी रूप में शुरू किया गया अंतर्राष्ट्रीय सातवदनम कार्यक्रम निम्न में से किससे संबंधित है? सवाल को एक बार और समझ लीजिए कि नवंबर 2020 में उपराष्ट्रपति द्वारा आभासी रूप में शुरू किया गया अंतर्राष्ट्रीय सातवदनम कार्यक्रम निम्न में से किससे संबंधित है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, साहित्य से।
ठीक है, नवंबर 2020 में उपराष्ट्रपति द्वारा आभासी रूप में शुरू किया गया अंतर्राष्ट्रीय सातवदनम कार्यक्रम साहित्य से संबंधित है और साहित्य हमारी संस्कृति और विरासत का प्रतीक होता है और यह हमारी संपत्ति भी है, याद रखिएगा। भारत का केंद्रीय बजट तैयार करने वाला बजट प्रभाग वित्त मंत्रालय के अधीन डैश विभाग का एक हिस्सा है। तो क्या हो जाएगा इसमें? तो देखिए दोस्तों, इसमें जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, आर्थिक मामले का, जो आर्थिक मामले विभाग का एक हिस्सा है। चलिए पाँच नंबर सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पारिभाषिक शब्द उन प्रजातियों के लिए प्रयुक्त है जो स्थानीय आवास के प्राकृतिक आवासी नहीं है, लेकिन इस तंत्र में शामिल होते हैं? तो देखिए एक बार सवाल आप फिर से समझ लीजिए, कौन सा पारिभाषिक शब्द उन प्रजातियों के लिए प्रयुक्त है जो स्थानीय आवास के लिए प्राकृतिक आवासी नहीं है, लेकिन इस तंत्र में शामिल होते हैं? तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, विजातीय। ठीक है, विजातीय। ध्यान दीजिएगा, विजातीय शब्द उन प्रजातियों के लिए प्रयुक्त होता है जो स्थानीय आवास के प्राकृतिक आवासों आवासी नहीं है, लेकिन इस तंत्र में शामिल होते हैं। चलिए, इत्माद उद दौला, इतिमाद उद दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? इत्माद उद दौला का मकबरा कहाँ स्थित है? तो देखिए इसका मकबरा स्थित है आगरा में। नूरजहां ने अपने पिता की स्मृति में यानी उसकी याद में आगरा में यमुना के किनारे इत्माद उद दौला का मकबरा बनवाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय बजट 2020 में वरिष्ठ नागरिकों और दिव्यांग व्यक्तियों के लिए कितनी निधि आवंटित की गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, पंचानवे सौ करोड़ रुपए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अक्टूबर 2020 में कंबोडिया में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, देवयानी उत्तम खोबरागड़े। देवयानी उत्तम खोबरागड़े। चलिए नौवां नंबर सवाल देखते हैं। यदि एन परमाणु का ऊर्जा स्तर सूचकांक है तो एम कक्ष के लिए एन डैश के बराबर होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन बी तीन। ठीक है, ऑप्शन बी तीन। याद रखिएगा कि चार कक्ष होता है के एल एम एन, ठीक है। तो के एल एम एन तो पहला जो आपका आएगा, पहला आ जाएगा एक, दूसरा जो आएगा हो जाएगा दो, फिर हो जाएगा तीन, फिर हो जाएगा चार, ठीक है। तो यहाँ पर सवाल में क्या पूछ रहा है कि एम का जो कक्ष है, ठीक है, के एल एम एन, तो एम का कक्ष में एन किसके बराबर है, तो तीन के बराबर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अवध का अंतिम नवाब था, अवध का अंतिम नवाब कौन था? तो देखिए अवध का अंतिम नवाब था वाजिद अली शाह, वाजिद अली शाह, ठीक है। और ये लखनऊ के भी नवाब थे। निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति कॉफी बागानों को नुकसान पहुंचा सकती है? कौन सी ऐसी परिस्थिति है जो कॉफी बागानों को नुकसान पहुंचा सकती है? देखिए कॉफी बागान को नुकसान जो पहुंचाती है वो है दानों के पकने के समय वर्षा का होना। कॉफी उत्पादन के लिए भौगोलिक परिस्थिति में गर्म और आर्द्र जलवायु, दोमट मिट्टी जिसमें ह्यूमस और आयरन तथा कैल्शियम जैसे खनिज और डेढ़ सौ से लेकर ढाई सौ सेंटीमीटर के बीच वर्षा शामिल है। अतः यह स्पष्ट है कि दानों के पकने के समय वर्षा का होना काफ़ी बागानों को नुकसान पहुंचा सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस संसाधन, किस संशोधन के तहत गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? किस संशोधन के तहत गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था? तो देखिए जो संशोधन हुआ था वो छप्पनवां संशोधन था और ये हुआ था आपका उन्नीस सौ सतासी में। कब हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एफपीआई में प्रतिभूति और अन्य वित्तीय परिसंपत्तियां शामिल होती हैं जो विदेशी निवेशकों द्वारा निष्क्रिय रूप से रखी जाती है। एफपीआई का पूर्ण रूप क्या है? एफपीआई का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए एफपीआई का पूर्ण रूप आपको पूछा जा रहा है, तो उसका राइट आंसर हो जाएगा foreign portfolio investment, option B, foreign portfolio investment. चलिए आगे बढ़ते हैं। किस किले को मराठा साम्राज्य का पहला स्तंभ माना जाता है? किस किले को मराठा साम्राज्य का पहला स्तंभ माना जाता है? तो देखिए इसमें राइट आंसर क्या होगा? प्रचंडगढ़। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी प्रचंडगढ़। यानी अपने सैन्य अभियान के अंतर्गत सोलह सौ सोलह सौ चौवालीस ईस्वी में, ठीक है ना, सोलह सौ चौवालीस ईस्वी में शिवाजी ने सर्वप्रथम बीजापुर के तोरण नामक पहाड़ी किले पर अधिकार किया और इसमें जो धन मिला उसी से तोरण किले के सामने वाली पहाड़ी पर नए किले का निर्माण कराया।
और उस किले का नाम रायगढ़ यानी स्वराज्य का सबसे पहली राजधानी बनाया और बाद में इसका नाम प्रचंडगढ़ रख दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में पूना के मराठा पेशवा बाजी राव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच वसई की संधि पर हस्ताक्षर किस वर्ष किए गए थे? यानी पूना के मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के बीच वसई यानी वर्साई की संधि पर हस्ताक्षर किस वर्ष किए गए थे? देखिए इसका राइट आंसर होगा वर्साई का जो संधि हुआ था वसीन की संधि, वसई की संधि अथवा वसीन की संधि इसको कहते हैं, इकतीस दिसंबर 1802 को भारत में, ठीक है ना, इकतीस दिसंबर 1802 को भारत में पूना के मराठा पेशवा बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के संधि पर हस्ताक्षर किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह को सितंबर 2021 में देश का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। आपका ऑप्शन है तमिलनाडु, पंजाब, उत्तराखंड, नागालैंड। क्या होगा? तो ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तराखंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। सितंबर 2021 में निम्न में से किसने पैरालंपिक्स में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी होने का गौरव हासिल किया? सितंबर 2021 में किसने पैरालंपिक्स में पदक जीतने वाले पहले आईएएस अधिकारी होने का गौरव हासिल किया है? तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सुहास अतिराज। ठीक है, जो टोक्यो पैरालंपिक्स में एस एल फोर श्रेणी में पुरुष एकल में रजत पदक यानी सिल्वर गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Silver medal. निम्नलिखित में से कौन सी टीम आईपीएल 2020 में उपविजेता रही? आईपीएल 2020 में उपविजेता रही। देखिए इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, दिल्ली कैपिटल्स। ठीक है, दिल्ली कैपिटल, जिसे आईपीएल तेरह के रूप में भी जाना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेरीनाग का जल स्रोत, सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। बेरीनाग का जल स्रोत उत्तर भारत की डैश, उत्तर भारत की नदी डैश का मुख्य स्रोत है। बेरीनाग का जल स्रोत उत्तर भारत की नदी डैश का मुख्य स्रोत है। तो देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, झेलम नदी। ठीक है, बेरीनाग यानी कश्मीर के समीप, जो कश्मीर में है, बेरीनाग के समीप शेषनाग झील से निकलकर झेलम नदी उत्तर भारत में बहती हुई चिनाब नदी में मिलती है। इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, किसी तरल पदार्थ द्वारा लगाए जाने वाले घर्षण बल को निम्न में से क्या नाम दिया जाता है? किसी तरल पदार्थ द्वारा लगाए जाने वाले घर्षण बल को निम्न में से क्या नाम दिया नाम दिया जाता है या दिया गया है? देखिए तरल पदार्थ द्वारा जो घर्षण बल लगता है उसके बारे में पूछा जा रहा है।
तो इसको कहते हैं तलकर्षण। क्या कहते हैं? तलकर्षण। चलिए अगला है भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की निम्नलिखित अनुसूचियों में से किसके तहत गंगा के डॉल्फिन संरक्षित किए गए हैं? तो देखिए गंगा का जो डॉल्फिन संरक्षित किया गया ये आपका किया गया पहली अनुसूची में। भारतीय संविधान की पहली अनुसूची में भारतीय संघ संघ के घटक राज्यों यानी उनतीस राज्य एवं संघ शासित क्षेत्र का उल्लेख है। और भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की पहली अनुसूची के तहत गंगा के डॉल्फिन संरक्षित किए गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 कहाँ आयोजित की गई थी? राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 कहाँ आयोजित की गई थी? देखिए इसका आयोजन हुआ था 2019 में, ठीक है, गुवाहाटी में। कहाँ किया था? गुवाहाटी, असम में। चलिए तैंग बोचे मठ किस देश में या भारत के किस राज्य में स्थित है? तैंग बोचे मठ। तो देखिए तैंग बोचे मठ जो है भारत के नेपाल में, इसमें नेपाल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नेपाल में, ठीक है। या किस देश में या भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह नेपाल में है। कहाँ है? नेपाल में। तेंगबोचे मठ नेपाल में है। हड़प्पा लिपि के दस बड़े आकार के चिन्हों वाला एक शिलालेख निम्न में से किस स्थान पर पाया गया था? तो देखिए हड़प्पा लिपि की दस बड़े आकार वाले आकार के चिन्हों वाला एक शिलालेख इनमें से किस स्थान पर पाया गया था? तो इसका हो जाएगा आपका option C Dholavira, option C Dholavira. चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्किंग विथ कॉमरेड्स नामक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? वर्किंग विद कॉमरेड्स नामक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अरुंधति राय। याद रखिएगा ये पूछा जाता है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।